Hello friends, welcome to my YouTube channel. In this video हम आपके लिए लेकर के आए हैं 200 idioms and phrases और ये आपके सभी ssc एग्जाम्स और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जो भी हैं, जहां भी idioms पूछे जाते हैं उन सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये idioms हैं। तो आप लोग जो है इनको पूरा ज़रूर लगाएं। और यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक कोट है, यहाँ पर देखेंगे, जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है, मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। तो जब भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर आप कोई भी काम कर रहे हो तो उसमें हमेशा पॉजिटिव वे में आपको रहना है, कोई भी निगेटिव थाट अपने मन में नहीं आने देना है, ठीक है ना। किसी भी चीज़ में अगर आप लगते हो तो उसकी जो है हमेशा पॉजिटिव वे में आपको सोचते रहना है, ठीक है। अगर मन में ज़रा सा भी किसी चीज़ के प्रति संकोच हुआ तो फिर वो आपके लिए आगे चल कर के वो चीज़ अपना रंग दिखा देगी। तो आपको बिल्कुल भी मन में संकोच नहीं रखना है, आपको अपने ऊपर पूरा विश्वास रखना है कि अगर हाँ हम पढ़ रहे हैं, इसकी तैयारी कर रहे हैं तो हम आगे ज़रूर सफल होंगे, ठीक है, क्योंकि आप उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, ठीक है। तो इसी अच्छी सोच के साथ चलिए आज का सेशन हम लोग शुरू करते हैं। और काफ़ी इंपॉर्टेंट idioms हैं आपके सभी एग्जाम्स के लिए और यही सारे idioms जो है एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। तो आप लोगों को जो है आराम से बैठ जाना है और वीडियो को देखते रहना है और आपको वीडियो जो है पूरा लगाना है। और यहाँ पर सभी idioms जितने भी यहाँ पर देखिए लिखे गए हैं तो सभी के मीनिंग यहाँ पर english में मैंने दे रखा हूँ यहाँ पर, ठीक है। english में सभी के मीनिंग यहाँ पर दे रखा हूँ और आपको क्या करना है, बिल्कुल इसको शांति से देखना है। और मैं यहाँ पर इन सभी के, इन सभी वर्ड्स के जो idiom है इनके सभी के मीनिंग हिंदी में भी बताता चलूँगा आपको, ठीक है। क्योंकि जो हिंदी मीडियम वाले हम लोग हैं तो जब तक हिंदी में कोई चीज़ सुनते नहीं हैं वो हमारी समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो मैं आपको जो है पूरा हिंदी में भी इसका अर्थ बताता चलूँगा, बट आप ये सोच कर चलें कि आपके एग्जाम में हिंदी में कुछ नहीं मिलेगा, मिलेगा तो सब कुछ english में ही आएगा। तो आपको english वाला ज़्यादा फोकस करना है और इतनी आपको english की समझ तो होनी ही चाहिए, ठीक ना। क्योंकि आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो एग्ज़ाम में जो है इतना तो आपको समझ में आना ही चाहिए कि english में क्या लिखा हुआ है। और यहाँ पर ज़्यादा टफ भी नहीं लिखा है कि आपको जो है कंप्रीहेंशन टेस्ट दे रहे हो, ठीक है। बिल्कुल आसान, बिल्कुल सरल भाषा में इसमें लिखा गया है ताकि आप जो है समझ सको चीज़ों को, ठीक है। बाकी आपके एग्जाम में कंप्रीहेंशन, पैराजम्बल ये सब तो आता है, तो आपको उसके लिए भी कम से कम थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग english की तो होनी ही चाहिए, ठीक है। तो आइए इन्हीं सब अच्छी बातों के साथ शुरू करते हैं आज का सेशन, और आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो बिल्कुल आप लोग पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो आइए सबसे पहला वर्ड यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहला idiom जो है वो है a big draw. A big draw का मतलब होता है a huge attraction. A huge attraction मतलब अट्रैक्शन मतलब होता है आकर्षण, ठीक है। तो आकर्षण होना उसको बोलते हैं <clears throat> ए बिग ड्रा, मतलब आकर्षण होना, किसी की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित होना उसको बोलते हैं ए बिग ड्रा।
नेक्स्ट है a bit under the weather, ठीक है, a bit under the weather, इसका मतलब होता है फॉलिंग इल, इल मतलब होता है बीमार हो जाना, ठीक है। तो a bit under the weather का मतलब होता है बीमार होना। नेक्स्ट है a boon in disguise, a boon in disguise, इसका मतलब होता है a benefit in a loss, मतलब हानि में भी लाभ हो जाना, ठीक है, हानि में भी लाभ होना उसको बोलते हैं ए बून इन डिस्गाइज। और नेक्स्ट है a bolt from the blue, यहाँ पर नंबरिंग नहीं की गई इसकी, ठीक है, तो अलग से है, तो एक्स्ट्रा पॉइंट है आपके लिए। A bolt from the blue मतलब होता है all of a sudden, a bolt from from the blue मतलब होता है ऑल ऑफ ए सडन, मतलब अचानक कोई चीज़ हो जाना, ठीक है, उसको बोलते हैं a bolt from the blue. Next है a broken reed, a broken reed मतलब होता है एन अनरिलेबल पर्सन, मतलब अविश्वासी व्यक्ति। ए ब्रोकन रीड का मतलब होता है एन अनरिलेबल पर्सन, यानी कि अविश्वासी व्यक्ति। A cake walk, a cake walk आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, तो ए केक वॉक का मतलब होता है something that is extremely easy to do, मतलब बहुत ही आसान, कोई चीज़ बहुत ही आसान होना उसको बोलते हैं ए केक वॉक, मतलब बहुत ही आसान, ठीक है। नेक्स्ट है a cuckoo in the nest, a cuckoo in the nest मतलब होता है someone in a group of people but not liked by them, मतलब कि कोई ऐसा पर्सन जो किसी ग्रुप में हो बट ग्रुप के मेंबर्स द्वारा उसको पसंद नहीं किया जाता हो, उसको बोलते हैं a cuckoo in the nest, ठीक है। A cuckoo in the nest मतलब ग्रुप में सबसे अलग व्यक्ति, मतलब जिसको कोई पसंद नहीं करता है, उसको बोलते हैं कुक्कू इन द नेस्ट. उसके बाद है सेवन नंबर है a dish fit for gods, ठीक है, तो मतलब something of very high quality, मतलब ईश्वर का, ईश्वर का खाना, ठीक है, ईश्वर का खाना मतलब कोई बहुत ही हाई क्वालिटी की चीज़, उसको क्या बोलेंगे, बहुत ही हाई क्वालिटी की चीज़। नेक्स्ट है a drug in the market, a drug in the market का मतलब होता है can not be sold because of demand, because of no demand, ठीक है। तो ड्रग इन द मार्केट का मतलब होता है किसी वस्तु की, किसी वस्तु का ना बिकना, किसके कारण, डिमांड ना होने के कारण कोई वस्तु नहीं बिक रही है, तो उसको बोलते हैं ड्रग इन द मार्केट, ठीक है। A drug in the market मतलब डिमांड के, डिमांड नहीं होने के कारण कोई चीज़ ना बिकना। नेक्स्ट है a fair crack of the whip, इसका मतलब होता है to, to get a fair chance, ठीक है, to get a fair chance, a fair crack of the whip, ठीक है, a to get a fair chance मतलब आपको एक फेयर चांस मिल जाना, उसको बोलते हैं a care, a fair crack of the whip. उसके बाद है ए गैला डे, ए गैला डे का मतलब होता है ए डे ऑफ फेस्टिविटी, ठीक है, ए डे ऑफ फेस्टिविटी मतलब कह सकते हो कि आनंद उत्सव का दिन या फिर त्योहारों के दिन, ठीक है, तो उसको बोलते हैं गैला डे, ठीक है। नेक्स्ट है A game of two equal halves, a game of two equal halves, इसका मतलब होता है a sudden change in circumstances, ठीक है। तो a game of two equal halves का मतलब है sudden change in, in circumstances, मतलब परिस्थितियों में अचानक बदलाव हो जाना। यहाँ पर लिखा हुआ आगे सरकमस्टेंसेस, आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर ये लिखा हुआ सरकमस्टेंसेस, तो मतलब परिस्थितियों में अचानक जो है बदलाव हो जाना, उसको बोलते हैं a sudden change in circumstances, एक a game of two equal halves. Next है a sore point. A sore point का मतलब होता है a subject that make you feel angry और upset when it is mentioned, ठीक है। तो सोर पॉइंट का मतलब क्या होता है, विवादास्पद मुद्दा या फिर कोई ऐसी चीज़ जो आपको गुस्सा कर सकती है, ठीक है। A subject that make you feel angry या फिर अपसेट, तो कोई ऐसी चीज़ जो आपको एंग्री या फिर अपसेट कर सकती है, या फिर सोर पॉइंट का मतलब होता है विवादास्पद मुद्दा, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखें। नेक्स्ट है ए हाउस ऑफ कार्ड्स, इसका मतलब होता है ए पुअर प्लान, मतलब ही <clears throat> बहुत ही कमज़ोर प्लान होना, उसको बोलते हैं ए हाउस ऑफ कार्ड्स, ठीक है। मतलब कार्ड्स का अगर घर बना दो तो क्या होगा, बहुत ही कमज़ोर हो जाएगा, तो उसी को बोलेंगे ए पुअर प्लान, ठीक है। तो बहुत ही पुअर प्लान होना, कमज़ोर प्लान होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो है आपका idiom है वो है a thorn in one's side. A thorn in one's side का मतलब होता है a person और thing that repeatedly annoys somebody और stops them from doing something, ठीक है। तो a thorn in one's side का मतलब ये होता है कि कोई पर्सन या फिर कोई थिंग जो किसी चीज़ पर बार-बार, यहाँ पर लिखा ना रिपीटेडली एनॉयज, ठीक है, तो बार-बार क्रोधित होती है किसी चीज़ पर, एनॉय समबडी और stop them from doing something, या फिर किसी चीज़ को काम करने से रोकती है, उसको बोलते हैं a thorn in one's side, ठीक है। तो मतलब किसी चीज़ पर बार-बार गुस्सा होना या फिर कोई ऐसी चीज़ जो आपको कोई बाधा डालती है, उसको बोलेंगे a thorn in one's side. Next है एबव बोर्ड। एबव बोर्ड का मतलब जो है एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो एबव बोर्ड का मतलब होता है ऑनेस्ट एंड लीगल, ईमानदार होना, बिल्कुल लीगल होना यहाँ पर, ठीक है। एबव बोर्ड मतलब होता है स्पष्ट, ठीक है। नेक्स्ट है 16 नंबर, एक्सेप्ट अ गाउंटलेट, मतलब होता है टू एक्सेप्ट अ चैलेंज, ठीक है, चैलेंज स्वीकार करना, उसको बोलते हैं एक्सेप्ट ए गाउंटलेट। नेक्स्ट है एचिल्स हील। एचिल्स हील मतलब होता है वीक पॉइंट, ठीक है, ये आगे कुछ नहीं है। वीक पॉइंट, एचिल्स हील मतलब होता है वीक पॉइंट यानी कि कमज़ोर पहलू। एचिल्स हील मतलब क्या होता है, कमज़ोर पहलू, वीक पॉइंट। नेक्स्ट है across the board. Across the board का मतलब होता है इन्वॉल्विंग एवरीवन और everything in a company and industry, ठीक है। तो इन्वॉल्विंग एवरीवन और एवरीथिंग मतलब हर चीज़ को या हर व्यक्ति को इन्वॉल्व करना अपने साथ या फिर इंडस्ट्री में, ठीक है, कंपनी में या फिर इंडस्ट्री में हर चीज़ को इन्वॉल्व करना, उसको बोलते हैं अक्रॉस द बोर्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एडम्स एल। एडम्स एल कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसका मतलब होता है प्योर वाटर, ठीक है, शुद्ध वाटर उसको बोलते हैं एडम्स एल, ठीक है। आप कह सकते हो पोटेबल वाटर, ठीक है, पोटेबल कह सकते हो, पोटेबल, ठीक है, तो पीने योग्य जो पानी है, शुद्ध वाटर है, उसको बोलेंगे एडम्स एल, ठीक है। नेक्स्ट है a fuel to the fire. A fuel to the fire मतलब टू एग्रावेट सम सिचुएशन और मैटर, ठीक है, तो भड़काना, किसी स्थिति को भड़का देना, उसको बोलते हैं add fuel to the fire. Next है ऐड इंसल्ट टू इंजरी, तो इसका मतलब भी वही होता है to harm as well as humiliate. Humiliate का मतलब होता है अपमान करना, हार्म मतलब नुकसान पहुंचाना, तो नुकसान पहुंचाने के साथ साथ अपमान करना, या फिर आप कह सकते हो भड़काना किसी परिस्थिति को, दोनों सेम होता है, ठीक है। या फिर आप कह सकते हो जले पर नमक छिड़कना, इसका मतलब होता है add insult to injury. Next है afraid of one's own shadow. Afraid of one's own shadow मतलब कि अपनी परछाई से डर जाना, मतलब टू बिकम ईजिली फ्राइटेंड, बहुत ही आसानी से डर जाना, ठीक है, यानी कि डरपोक होना, उसको बोलते हैं afraid of one's own shadow. Against the clock, against the clock का मतलब होता है पूरे समय, <clears throat> यहाँ पर देखेंगे to be in a hurry to do something before a particular time, ठीक है, तो किसी काम को बहुत ही जल्दबाजी में करना, किसी पर्टिकुलर टाइम से पहले करने की कोशिश करना, तो उसको बोलते हैं अगेंस्ट द क्लॉक, ठीक है। अगेंस्ट द क्लॉक मतलब समय के विपरीत, ठीक है, समय के विपरीत मतलब बहुत तेज़ी से काम करना। किसी कोई टाइम दिया गया है, जैसे आपका जैसे एग्जाम होता है सीजीएल का एक घंटे का, तो उसके लिए आप क्या करते हो, पूरी जी जान लगा देते हो एक घंटे के लिए, ठीक है, तो बहुत ही तेज़ गति से काम करना, बहुत ही जल्दी में काम करना, समय से पहले काम को ख़त्म करने की कोशिश करना, ठीक है। नेक्स्ट है all intents and purposes. All intents and purposes बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है, तो इसका मतलब होता है from every point of view. From every point of view मतलब कि हर दृष्टिकोण से, इसका मतलब क्या होता है, हर दृष्टिकोण से, ऑल इंटेंट्स एंड पर्पसेस मतलब हर दृष्टिकोण से। नेक्स्ट है ऑल वन, तो ऑल वन मतलब ऑल द सेम, सभी एक जैसे, ऑल वन मतलब सभी एक जैसे, all the same. Next question, next चलेंगे, ट्वेंटी सिक्स नंबर है all systems go. All systems go मतलब होता है कि state, state of readiness for immediate action, ठीक है। ऑल सिस्टम्स गो मतलब a state of readiness for immediate action, तो किसी इमीडिएट एक्शन के लिए तैयार रहना, ठीक है, उसको बोलते हैं ऑल सिस्टम्स गो। मतलब, अ, हर चीज़ सही से काम कर रहा हो, जब भी तुरंत या इमीडिएट एक्शन की ज़रूरत पड़े तुरंत रेडी हो जाना, ठीक है, तो उसको बोलेंगे ऑल सिस्टम्स गो, मतलब सब कुछ सही से चल रहा है। नेक्स्ट है all the rage. All the rage मतलब होता है वेरी पॉपुलर, ठीक है, बहुत ही प्रसिद्ध होना, बहुत ही पॉपुलर होना, उसको बोलेंगे ऑल द रेज, ठीक है। नेक्स्ट है an apple of discord.
एन एप्पल ऑफ डिस्कार्ड मतलब होता है केस ऑफ क्वेरल, ठीक है, केस ऑफ क्वेरल, झगड़े का कारण होना। नेक्स्ट है an apple of one's eye मतलब होता है वेरी डियर, ठीक है, बहुत ही प्यारा, किसी का फेवरेट होना, ठीक है, an apple of one's eye. उसके बाद है an arm and a leg मतलब होता है एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव, बहुत ज़्यादा महंगा होना। An arm and a leg मतलब होता है बहुत ज़्यादा महंगा होना। उसके बाद है an axe to grind. An axe to grind का मतलब होता है to have a selfish reason for saying और डूइंग समथिंग, ठीक है। तो सेल्फिश रीजन होना मतलब कि सेल्फिश मतलब कह सकते हो खुद के लिए, ठीक है, मतलब खुद का भला चाहना एक तरीके से कह सकते हो, खुद का भले चाहने के लिए कोई रीजन होना फॉर सेइंग और डूइंग समथिंग, ठीक है। तो एन एक्स टू ग्राइंड होता है उसको बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है an early bird. An early bird का मतलब होता है someone who gets early in the morning, जो सुबह जल्दी उठता है उसको बोलेंगे early bird. An early bird का मतलब क्या होता है, सुबह जल्दी उठने वाला, someone who gets early in the morning. Next है थर्टी टू नंबर है an educated guess. An educated मतलब गेस मतलब होता है a guess which was likely to get corrected, ठीक है। तो ऐसा गेस जो बिल्कुल करेक्ट हो, ठीक है, ऐसा गेस जो बिल्कुल करेक्ट हो उसको बोलेंगे एन एजुकेटेड गेस, ठीक है। मतलब ऐसा गेस, कोई गेस लगाया जाए जो बिल्कुल सही निकले उसी को बोलेंगे an educated guess. An open book. An open book मतलब होता है one that holds no secret, ठीक है, मतलब बिल्कुल खुला व्यक्ति जिसके बारे में कोई बात छुपी ना हो उसको बोलेंगे an open book. An open an open book मतलब जिसके बारे में कोई बात छुपी ना हो। नेक्स्ट है एन अगली कस्टमर, ठीक है, एन अगली कस्टमर मतलब a difficult person to do to be deal with, मतलब कोई ऐसा पर्सन जिसके साथ जो है व्यापार करना या फिर व्यवहार करना बहुत ही मुश्किल हो उसको बोलेंगे एन अगली अगली कस्टमर, ठीक है। एन अगली कस्टमर मतलब ए डिफ़िकल्ट पर्सन, मतलब ऐसा पर्सन जिसके साथ व्यापार करना बहुत मुश्किल हो। नेक्स्ट है एंटी मेरिडियम, ठीक है, जिसको ध्यान रखना आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी पूछा जाता है। Ante meridiem between midnight and noon, ठीक है, तो रात बारह बजे से लेकर के दोपहर के बारह बजे तक का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं एंटी मेरिडियम, ठीक है, तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी पूछा जाता है। नेक्स्ट है appear out of nowhere. Appear out of nowhere मतलब to appear suddenly without without warning, ठीक है, to appear suddenly without warning, तो अचानक बिना वार्निंग के अपीयर हो जाना उसको बोलते हैं appear out of nowhere, ठीक है। नेक्स्ट है आर्ग्यूस आइड। आर्ग्यूस आइड मतलब एक जायंट विथ हंड्रेड आइज, ठीक है, तो सौ आँखें वाला जो दैत्य होता है उसको बोलते हैं आर्ग्यूस आइड, आर्ग्यूस जो है आइज, ठीक है।
आर्ग्यूस आइड मतलब सौ आँखों वाला दैत्य, ठीक है। नेक्स्ट है as ducks as duck takes to water मतलब very easily without any problem और फियर, तो बहुत ही आसानी से। As ducks sorry as duck takes to water मतलब होता है बहुत ही आसानी से, बिना किसी प्रॉब्लम के, बिना किसी डर के, ठीक है। तो as ducks as duck takes to water, ठीक है, तो बहुत ही आसानी से। नेक्स्ट है थर्टी नाइन नंबर है as good as one's word मतलब टू कीप वंस प्रॉमिस, अपने प्रॉमिस को ध्यान रखना, बनाए रखना, ठीक है, या फिर अपने प्रॉमिस पर कायम रहना, उसको बोलेंगे as good as one's word, ठीक है। आगे चलते हैं नंबर फोर्टी, तो फोर्टी नंबर है as hard as as hard as nails मतलब होता है emotionless. As hard as nail मतलब होता है इमोशनलेस, जिसमें कोई इमोशन नहीं हो, उसको बोलेंगे एज हार्ड एज नेल्स, ठीक है। इमोशनलेस मतलब जिसको सुख दुख कोई मतलब नहीं है, ठीक है, ऐसे ही चाहे सुख हो चाहे दुख हो हमेशा एक ही तरीके से रहेगा, तो उसको बोलेंगे एज हार्ड एज नेल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एज द क्रो फ्लाइज मतलब इन ए स्ट्रेट लाइन, एकदम सीधी रेखा में। एज द क्रो फ्लाइज मतलब होता है इन ए स्ट्रेट लाइन मतलब एकदम सीधी रेखा में। नेक्स्ट है asleep at the switch, asleep at the switch मतलब होता है not to be alert to job और रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, तो अपने काम या अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी के प्रति अलर्ट नहीं रहना, उसको बोलते हैं asleep at the switch. Next वो है फोर्टी थ्री नंबर है एट ए लॉस मतलब होता है टू बी कंफ्यूज्ड, बहुत ही कंफ्यूज हो जाना, उसको बोलते हैं एट ए लॉस, ठीक है। नेक्स्ट है एट ए लॉस मतलब होता है कंफ्यूज होना। नेक्स्ट है at an arm's length, at an arm's length मतलब होता है to distance yourself from a person, distance yourself from a person तो मतलब किसी व्यक्ति से दूरी बनाए रखना, उसको बोलते हैं at an arm's length. Next है at cross purposes, at cross purposes मतलब होता है विथ डिफरेंट इंटेंशंस, ठीक है, विथ डिफरेंट इंटेंशंस मतलब अलग अलग जो है इंटेंशंस के साथ, मतलब इंटेंशन मतलब इरादा, ठीक है, अलग इरादे के साथ, इसको बोलते हैं एट क्रॉस पर्पसेस, ठीक है। नेक्स्ट है एट डिस्क्रिएशन, एट डिस्क्रिएशन मतलब होता है विदाउट कंडीशन और स्टिपुलेशन, मतलब बिना किसी कंडीशन के, उसको बोलेंगे एट डिस्क्रिएशन। नेक्स्ट है एट इश्यू, एट इश्यू मतलब होता है इन ए क्वेश्चन या फिर इन डिस्प्यूट, ठीक है, डिस्प्यूट में होना या फिर संदेह में होना, उसको बोलते हैं एट इश्यू। और यहाँ पर मैं आपको जो है ये अभी ए और बी वाले इस वीडियो में आपको करवा रहा हूँ, ठीक है, ए और बी वाले idioms यहाँ पर करवा रहा हूँ, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं फिर सभी ए से शुरू हो रहे हैं, ठीक है। तो ए और बी वाले इसमें करवाऊँगा, बाकी आगे जो मैराथन क्लास होंगी उसमें मैं आपको आगे के भी सॉल्व कराऊँगा। मेरा पर्पज़ क्या है कि मैं आपको लगभग लगभग बारह सौ के आसपास idioms दे दूँगा, ठीक है, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके आप लोग उनको देखते रहें।
नेक्स्ट है फोर्टी नाइन नंबर है एट लार्ज। एट लार्ज का मतलब होता है not captured free, not captured या फिर फ्री, ठीक है। तो एट लार्ज मतलब होता है कानून के पकड़ से बाहर होना, फ्री होना, स्वतंत्र होना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं एट लार्ज। और नेक्स्ट है एट लॉगर हेड्स मतलब इन स्ट्रॉन्ग डिसएग्रीमेंट, ठीक है। एट लॉगर हेड्स का मतलब होता है इन स्ट्रॉन्ग डिसएग्रीमेंट, मतलब असहमत होना, किसी चीज़ से पूरी तरीके से असहमत होना। नेक्स्ट है एट ओड्स। एट ओड्स मतलब होता है इन डिसएग्रीमेंट या इन इन कन्फ्लिक्ट, ठीक है। तो इस, इसका भी मतलब क्या होता है, असहमत होना, एट ओड्स। नेक्स्ट है एट वन। एट वन मतलब होता है इन वन ओपिनियन, एक ही ओपिनियन में होना, मतलब एक ही, सबकी एक ही राय होना वहाँ पर, उसको बोलते हैं एट वन। नेक्स्ट है एट वंस फिंगर्स, मतलब at one's fingers end. At one's fingers end मतलब होता है हैविंग थोरो नॉलेज, ठीक है, किसी चीज़ के बारे में पूर्ण जानकारी होना, गहन जानकारी होना, उसको बोलते हैं at one's fingers end. Next है एट वंस विट्स एंड मतलब होता है टू बी पजल्ड, पूरी तरीके से पजल्ड हो जाना, यानी कि कम कंफ्यूज हो जाना, ठीक है, कंफ्यूज हो जाना, उसको बोलते हैं at one's wits end. Next है at a premium. At a premium का मतलब होता है at a higher than normal price, ठीक है, तो बहुत ही हायर प्राइस का होना उसको बोलते हैं एट ए प्रीमियम, मतलब कोई चीज़ बहुत ही प्रीमियम होना मतलब बहुत ही महँगी होना। नेक्स्ट है एट रैंडम। एट रैंडम मतलब होता है विदाउट मेथड और कॉन्शियस डिसीजन, बिना किसी लक्ष्य के। इसका मतलब क्या होता है एट रैंडम का, बिना किसी लक्ष्य के। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, और ये है फिफ्टी सेवन नंबर एट सी, ठीक है ना, एट सी। एट सी का मतलब होता है परप्लेक्स्ड, कंफ्यूज्ड होता है, ठीक है। और नेक्स्ट है फिफ्टी एट है एट सिक्स एंड सेवन, मतलब होता है इन डिसऑर्डर, मतलब तितर बितर हो जाना, ठीक है, उसको बोलते हैं at six and sevens. Next है एट ए स्नेल्स पेस मतलब वेरी स्लोली, बहुत ही धीमी गति से। एट ए स्नेल्स पेस मतलब होता है वेरी स्लोली, बहुत ही धीमी गति से। नेक्स्ट है एट स्टॉक मतलब होता है एट रिस्क, खतरे में होना, ठीक है। एट स्टेक मतलब होता है एट रिस्क यानी कि खतरे में होना। उसके बाद है at the bottom of the ladder. At the bottom of the ladder इसका मतलब होता है at the lowest level of pay and status, ठीक है, at the lowest level of pay and status, बहुत ही लोवेस्ट लेवल पर होना, उसको क्या बोलेंगे, at the bottom of the ladder, ठीक है, तो बहुत ही लो लेवल पर होना उसको बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है at the crack of dawn. At the crack of dawn मतलब होता है very early in the morning, एकदम सुबह सुबह, ठीक है। क्रैक ऑफ डॉन का मतलब क्या होता है, एकदम सुबह सुबह। At the drop of a hat, तो ड्रॉप ऑफ ए हैट का मतलब होता है इमीडिएटली, इंस्टेंटली, मतलब तुरंत, ठीक है। At the drop of a hat मतलब होता है तुरंत या फिर इमीडिएटली, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे।
At the eleventh hour, at the eleventh hour मतलब होता है एट द लास्ट मोमेंट, यानी कि अंतिम समय में, एट द लास्ट मोमेंट यानी कि अंतिम समय में या फिर अंतिम क्षण पर, ठीक है, तो उसको बोलेंगे at the eleventh hour. Next है at the end of one's tether, मतलब हैविंग नो स्ट्रेंथ और पेशेंस लिफ्ट, ठीक है, तो at the end of the end of one's tether मतलब होता है सहन शक्ति की अंतिम सीमा तक, ठीक है, तो मतलब किसी चीज़ को इतना ज़्यादा सहन करना, मतलब उस लेवल तक सहन कर लेना कि उसके आगे सहन करना बहुत ही मुश्किल हो, ठीक है, तो at the end of one's tether मतलब at the, at the heels of, at the heels of या ऑन द हील्स ऑफ हो सकता है। तो इसका मतलब होता है टू फॉलो समवन, किसी को फॉलो करना, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे एब इंस्पायरिंग। <coughs> तो एब इंस्पायरिंग मतलब होता है impressive, making you feel respect and admiration, ठीक है, तो इम्प्रेसिव होता है एब इंस्पायरिंग, या फिर एब इंस्पायरिंग का मतलब होता है भय दिखाने वाला कारण, ठीक है, ठीक है, और इम्प्रेसिव या फिर किसी पर बहुत ही इम्प्रेसिव होना, इम्प्रेशन जमाना, या फिर making you feel respect and admiration, ठीक है, तो बहुत ही रिस्पेक्ट और एडमिरेशन मिलना उसको बोलते हैं, ठीक है। तो एब इंस्पायरिंग मतलब होता है, इसको ध्यान रखना, इम्प्रेसिव या फिर इसका याद नहीं आ रहा है, भय, एब इंस्पायरिंग मतलब होता है भय दिलाने वाला कारण, ऐसे कुछ होता है, ठीक है। तो इस english में ही याद रखो, इम्प्रेसिव, इम्प्रेसिव मतलब इम्प्रेशन डालने वाला या making you feel respect and admiration, ठीक है। एडमिरेशन मतलब होता है प्रशंसा, रिस्पेक्ट मतलब आदर करना, ठीक है। नेक्स्ट है at one's beck and call, at one's beck and call, इसका मतलब होता है always ready to obey somebody's order, ठीक है। तो हमेशा किसी की सेवा में हाजिर होना, किसी का आर्डर मानने के लिए हमेशा तैयार होना, उसको बोलते हैं at beck, at one's beck and call. और एब इंस्पायरिंग मतलब होता है भय पैदा करने वाला कारण, ठीक है। इसका एक और मतलब होता है भय पैदा करने वाला कारण, ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे एब इंस्पायरिंग, ठीक है। नेक्स्ट है बैक चैट। बैक चैट का मतलब होता है a way, a way of inspiring, of answering that shows no respect for somebody, ठीक है। तो a way of answering that shows no respect for somebody, तो ऐसे इस तरीके से आंसर करना किसी चीज़ का कि उसमें किसी की रिस्पेक्ट ना की गई हो, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बैक चैट, मतलब किसी की रिस्पेक्ट ना करना, सीधा हिंदी में समझो। नेक्स्ट है बैक आउट। बैक आउट मतलब होता है टू ब्रेक आ प्रोमिस, ठीक है, तो ब्रेक आ प्रोमिस मतलब अपना वादा जो है तोड़ देना, उसको बोलते हैं बैक आउट। सेवेंटी क्वेश्चन हो चुके हैं, आगे चलते हैं। और आप लोग जो है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और हो सके तो जितना हो सके वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे सेवेंटी वन है बैक द रॉन्ग हॉर्स।
बैक द रॉन्ग हॉर्स, इसका मतलब होता है to support someone और something that can not back to somebody, back to something that you don't want to do, ठीक है। तो बैक द रॉन्ग हॉर्स का मतलब क्या होता है? टू सपोर्ट समवन और समथिंग, किसी, अ, किसी को या किसी चीज़ को सपोर्ट करना, दैट मतलब जो कि can not back to something that you don't want to do, तो किसी ऐसी चीज़ को सपोर्ट करना जो आप नहीं करना चाहते हो, ठीक है, आप खुद नहीं करना चाहते हो उसको सपोर्ट करना, तो उसको बोलते हैं बैक द रॉन्ग हॉर्स, ठीक है। नेक्स्ट है बैड हैट्स, तो बैड हैट्स का मतलब होता है पीपुल ऑफ बैड करेक्टर, ठीक है, बुरा व्यक्ति, उसको बोलते हैं बैड हैट्स। नेक्स्ट है बैग एंड बैगेज, तो विथ ऑल वंस बिलोंगिंग, मतलब बैग एंड बैगेज मतलब, अ, बोरिया बिस्तर समेत, ठीक है, बोरिया बिस्तर समेत हिंदी में बोलते हैं, मतलब विथ ऑल बिलोंगिंग्स, ठीक है, अपने सभी सामान अपनी सभी चीज़ों के साथ में, ठीक है। नेक्स्ट है बाल ऑफ फायर, मतलब एक्टिव एंड एनर्जेटिक, ठीक है, एक्टिव होना, एनर्जेटिक होना, बहुत ही ऊर्जावान होना, उसको बोलते हैं बाल ऑफ फायर। नेक्स्ट है बैंक अपान, तो बैंक अपान का मतलब होता है डिपेंड अपॉन, किसी पर निर्भर होना, किसी पर निर्भर करना, तो उसको बोलते हैं बैंक अपान, मतलब डिपेंड अपान। और आपको ध्यान भी रखना है डिपेंड के साथ कई बार कॉमन एरर और इम्प्रूवमेंट में जो है प्रीपोजिशन के लिए आता है, तो ध्यान रखेंगे डिपेंड के साथ प्रीपोजिशन ऑन या अपान यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट है बेकर्स डजन, तो बेकर्स डजन मतलब होता है थर्टीन, यानी कि तेरह, ठीक है, बेकर्स डजन मतलब होता है थर्टीन। नेक्स्ट है बेयर बोन्स, बेयर बोन्स का मतलब होता है द बेसिक फैक्ट्स, ठीक है, जो बेसिक फैक्ट है उसको बोलते हैं बेयर बोन्स। नेक्स्ट है bark up the wrong tree, bark up the wrong tree मतलब to make a wrong assumption, ठीक है, गलत दिशा में प्रयास करना कह सकते हो, किसी गलत दिशा में प्रयास करना, bark up the wrong tree. Next है bat an eyelid, bat an eyelid का मतलब होता है टू शो नो सरप्राइज और एम्बरासमेंट, ठीक है, तो शर्मिंदगी कोई नहीं महसूस करना, कोई शर्मिंदगी नहीं महसूस करना, उसको बोलते हैं बैट एन आईलिड, ठीक है, टू शो नो सरप्राइज और एम्बरासमेंट, ठीक है, तो सरप्राइज मतलब आश्चर्यचकित और एम्बरासमेंट मतलब शर्मिंदगी नहीं दिखाना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बैट एन आईलिड। नेक्स्ट है button down the hatches, button down the hatches मतलब होता है प्रिपेयर फॉर डिफिकल्ट टाइम्स, मतलब, अ, कठिन परिस्थितियों के लिए प्रिपेयर होना, उसको बोलते हैं बटन डाउन द हैचेस, मतलब कठिन परिस्थितियों के लिए प्रिपेयर होना, तैयार होना। Be on edge, be on edge मतलब होता है नर्वस होना, तो ठीक है, तो नर्वस मतलब बहुत ही चिंता में होना कह सकते हो, परेशान होना, बी ऑन एज। नेक्स्ट है be as clear as mud, मतलब to be impossible to understand, ठीक है, तो be as clear as mud का मतलब होता है to be impossible to understand, जिसको समझना बहुत मुश्किल हो उसको बोलते हैं be as clear as mud, ठीक है। तो मड का मतलब क्या होता है? मिट्टी होता है, ठीक है, मड मतलब होता है मिट्टी, तो मिट्टी के जैसे क्लियर होना, ठीक है, be as clear as mud, ठीक है, तो उसको बोलते हैं कोई चीज़ जो समझना बहुत मुश्किल हो, ठीक है। नेक्स्ट है be on last legs. Be on last legs मतलब होता है about to perish, about to perish. Be on last legs मतलब अबाउट टू पेरिस, पेरिस का मतलब होता है मरना, तो जो मरने वाला हो उसको बोलते हैं be on last legs. Next है be at each other's throat. Be at each other's throat का मतलब होता है टू पर्सन आर्गुइंग एंग्रीली, ठीक है। तो दो पर दो व्यक्ति जो बहुत ही ज़्यादा बहुत ही क्रोधित होकर आर्गूमेंट कर रहे हैं उनको बोलते हैं be at each one's throat, ठीक है। नेक्स्ट है बी इन सेवन्थ हीवन, ठीक है, बी इन सेवन्थ हीवन मतलब एक्सट्रीमली हैप्पी, जिसको बोलते हैं हिंदी में सातवें आसमान पर होना, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं एक्सट्रीमली हैप्पी मतलब बहुत ही खुश होना। नेक्स्ट आगे चलते हैं, 87 हो गए हैं, 88 पर चलते हैं। तो be in the doldrum, be in the doldrum तो मतलब होता है नॉट वेरी सक्सेसफुल और nothing new is taking place, ठीक है। तो सक्सेसफुल नहीं होना बहुत ज़्यादा और ना ही कुछ नया होना, उसको बोलते हैं बी इन द डोल्ड्रम्स, ठीक है। नेक्स्ट है बी ऑन क्लाउड नाइन मतलब होता है वेरी हैप्पी, अति आनंदित होना, बी ऑन क्लाउड नाइन, ठीक है। नेक्स्ट है be on the edge. Be on the edge मतलब होता है टू बी नर्वस और वरीड अबाउट समथिंग, तो किसी चीज़ को लेकर के बहुत ही नर्वस होना, बहुत ही परेशान होना, चिंतित होना, ठीक है। नेक्स्ट है be a tailor made. Be a tailor made का मतलब होता है to be completely suitable for someone, ठीक है। तो किसी चीज़ के लिए या फिर किसी के लिए एकदम सुटेबल होना, उसको बोलते हैं be E be tailor made, ठीक है। तो बी टेलर मेड का मतलब होता है किसी के लिए एकदम सुटेबल होना। नेक्स्ट है बियर ए ग्रुज, ठीक है। बियर ए ग्रुज का मतलब होता है टू हैव बिटर फीलिंग, ठीक है, बिटर फीलिंग होना। नेक्स्ट है बियर फ्रूट। तो बियर फ्रूट का मतलब क्या होता है to have a successful result, यानी कि सफल होना या फिर सफल रिजल्ट मिलना, उसको बोलते हैं अच्छा रिजल्ट मिलना, उसको बोलते हैं बियर फ्रूट। नेक्स्ट है bear in mind. Bear in mind मतलब होता है टू रिमेंबर समबडी या समथिंग, किसी चीज़ को या किसी व्यक्ति को याद करना, उसको बोलते हैं बियर इन माइंड, ठीक है। Bear the brunt, bear the brunt मतलब होता है यहाँ पर बियर द ब्रंट ऑफ, ठीक है, यहाँ तक है पूरा। बियर द ब्रंट ऑफ मतलब होता है to receive the worst part of something unpleasant और हार्मफुल, तो किसी चीज़ का बहुत ही ख़राब पार्ट आपको मिलना, उसी को बोलते हैं बियर द ब्रंट ऑफ, ठीक है। To receive the worst part of something unpleasant और हार्मफुल, ठीक है। तो किसी ख़राब चीज़ का, किसी नुकसानदायक चीज़ का जो है सबसे ख़राब पार्ट आपको मिलना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बियर द ब्रंट ऑफ, ठीक है। नेक्स्ट है बी Bear the palm, bear the palm मतलब होता है to be ahead, to be ahead, bear the palm. Next है बीट अबाउट द बुश, ये तो कई बार एग्जाम में आया हुआ है, बीट अबाउट द बुश, ठीक है। तो to, to stray from the main point, ठीक है, तो घुमा फिरा कर के बातें करना, to beat about the bush का मतलब होता है घुमा फिरा कर बात करना। नेक्स्ट है beak, beat neck and crop, beat neck and crop मतलब होता है टू बीट कम्प्लीटली, ठीक है, तो पूरी तरीके से बीट हो जाना यानी कि हार जाना, उसको बोलते हैं बीट नेक एंड क्रॉप, ठीक है, तो बीट कम्प्लीटली। नेक्स्ट बोलेंगे तो मतलब किसी को पूरी तरीके से हराना, बीट करना, ठीक है। नेक्स्ट है beat a retreat, beat a retreat मतलब होता है to withdraw from a place quickly, किसी स्थान से सेफ निकल जाना, ठीक है, उसको बोलते हैं बीट अ रिट्रीट, मतलब खतरे से निकल जाना, उसको बोलते हैं बीट अ रिट्रीट। नेक्स्ट है beat one's brain, beat one's brain का मतलब होता है out to try very hard to understand, यहाँ पर जो है बीट वंस ब्रेन आउट है, ठीक है, यहाँ तक पूरा है। बीट वंस ब्रेन आउट मतलब to try very hard to understand and work out a problem, remember something E T C. तो मतलब कोई बहुत ही कठिन काम करना, किसी कठिन चीज़ को समझने की, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करना, उसको बोलते हैं बीट वंस ब्रेन आउट, ठीक है। ये हो गए आपके पूरे हंड्रेड idioms. अब आगे चलते हैं हंड्रेड और देखते हैं। तो आप लोग जो है वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। तो आगे देखते हैं beat one's head against the wall, ठीक है, तो मतलब to try to do something that is hopeless, ठीक है, तो कुछ ऐसा करने की कोशिश करना जो बहुत ही होपलेस हो, ठीक है, उसको बोलते हैं beat one's head against the wall, ठीक है। Beat the air, beat the air मतलब होता है टू मेक यूजलेस एफर्ट्स, ठीक है, तो मतलब फालतू के प्रयास करना, उसको बोलते हैं बीट द एयर, ठीक है, मतलब कि हवा को जो है पीछा करने की कोशिश करना, ठीक है, बीट द एयर मतलब हवा को पिछाड़ने की कोशिश करना, उसको बोलते हैं मतलब यूजलेस काम करना, ठीक है। नेक्स्ट है beautiful, beauty is only skin deep, beauty is only skin deep मतलब how a person look is less important than their character, ठीक है, तो एक पर्सन, एक व्यक्ति की जो है वो कैसा दिखता है ये मैटर नहीं करता, बल्कि ये मैटर करता है उसका करेक्टर, ठीक है, बल्कि उसका करेक्टर मैटर करता है, ठीक है। तो एक व्यक्ति कैसा दिखता है ये नहीं, बल्कि उसका करेक्टर कैसा है ये ज़्यादा जो है क्या करता है, ज़्यादा मतलब उस पर ध्यान देना, ठीक है। फिर से समझते हैं, how a person look is less important, ठीक है। तो एक व्यक्ति कैसा दिखता है ये इम्पॉर्टेंट नहीं है, इम्पॉर्टेंट ये है कि उसका करेक्टर कैसा है, ठीक है। इसको बोलते हैं beauty is only skin deep. Next है बेड ऑफ रोजेस, इसका मतलब होता है an easy and comfortable situation, बहुत ही आसान सिचुएशन में होना या फिर बहुत ही कंफर्टेबल सिचुएशन में होना। नेक्स्ट है बी इन वंस बोनेट, मतलब टू थिंक और talk about something at, at something all the time and to think that is very important. तो किसी चीज़ के बारे में लगातार हमेशा सोचने रहने की जो स्थिति होती है उसको बोलते हैं be in one's bonnet. Next है beg the question. Beg the question मतलब होता है to talk about something as if it were definitely true even though it might not be true, ठीक है। तो बेग द क्वेश्चन मतलब होता है किसी टॉक अबाउट समथिंग मतलब किसी चीज़ के बारे में इस तरीके से बात करना मानो वह बिल्कुल सही है जबकि वह सही नहीं है, ठीक है। तो किसी चीज़ के बारे में इस तरीके से बात करना कि जैसे वह बिल्कुल सही बात कर रहा है, ठीक है, बल्कि जबकि वो एकदम क्या है, गलत है, तो उसको बोलते हैं बेग द क्वेश्चन। नेक्स्ट है begin to see the light, मतलब टू बिगिन टू अंडरस्टैंड, मतलब समझने की कोशिश करना या फिर समझना शुरू करना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं begin to see the light. Next है बिहाइंड क्लोज डोर्स मतलब होता है डन इन सीक्रेट, यानी कि गुप्त रूप से। बिहाइंड क्लोज्ड डोर्स मतलब होता है गुप्त रूप से। बिहाइंड समवन्स ईयर मतलब होता है, सॉरी, बेंड समवन्स ईयर मतलब होता है to talk to someone perhaps, perhaps unknowingly, ठीक है। तो किसी से बहुत ही क्रोधित होकर के बात करना उसको बोलते हैं बेंड समवन्स ईयर। नेक्स्ट वो देखेंगे बेंट ऑन डूइंग समथिंग, ठीक है। तो इसको भी आप लोग जो है ज़्यादा ध्यान रखेंगे, ये आपके हर जगह पूछा जाता है। ये जो है हर जगह मतलब common error, improvement, fill in the blanks, idioms हर जगह ये आता है, ठीक है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये होता है कि बेंट, बेंट के साथ जो है प्रीपोजिशन ऑन आता है और इसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो इसको पूरा आप लोग ध्यान रखें, बेंट ऑन डूइंग समथिंग होता है, ठीक है। बेंट ऑन अपान, यहाँ पर अपान भी हो सकता है, तो bent on upon doing something इसका मतलब होता है किसी काम को करने पर तुला होना, ठीक है। To be determined to do something, ठीक है। तो किसी काम को करने पर तुला होना या फिर किसी काम को करने के लिए बिल्कुल डिटरमाइन होना, उसको बोलते हैं bent on upon doing something, ठीक है। तो इसको आप लोग जो है ज़रूर ध्यान रखें, ये आपके कई सेक्शन में पूछा जाता है, आगे जो आपके है क्लोज टेस्ट में भी पूछा जा सकता है, तो इसको अच्छे से ध्यान रखें आप लोग। नेक्स्ट देखेंगे, ये तो हो गया beside one self. Beside one self मतलब होता है almost out of one's sense from a strong emotion as from joy diligent, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखेंगे, आगे चलेंगे, 111 हो चुके हैं।
111 के बाद चलते हैं 112 नंबर पर। यह है beside the mark. Beside the mark मतलब होता है इररिलेवेंट, मतलब जो रिलेवेंट नहीं है उसको बोलते हैं बिसाइड द मार्क, बिल्कुल असंगत, ठीक है। नेक्स्ट बोलेंगे बेटर हाफ। बेटर हाफ मतलब होता है वाइफ यानी कि पत्नी। नेक्स्ट है between the devil and the deep blue sea, इसका मतलब होता है in a difficult situation where there are two equally unpleasant और अनएक्सेप्टेबल चॉइसेस, ठीक है। तो दो मुसीबतों या दुविधाओं में फंसा हुआ, ठीक है, उसको बोलते हैं between the devil and the deep blue sea, मतलब दुविधा में फंसा होना, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे between Scylla and Charybdis, between Scylla and Charybdis, between Scylla and क्या लिखा है चेरिबिडिस, ठीक है। तो इसका मतलब होता है बिटवीन टू ग्रेट डेंजर्स, ठीक है। तो दो बहुत ही बड़े खतरों के बीच में होना, उसको बोलते हैं between Scylla and Charybdis. Next है bent bet on the wrong horse. Bet on the wrong horse का मतलब होता है to misread the future, to misread the future, bet on the wrong horse, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे बियॉन्ड द पेल, मतलब होता है considered by most people to be unacceptable और अनरीजनेबल, ठीक है। तो बियॉन्ड द पेल का मतलब क्या होता है, considered by most people to be unacceptable और अनरीजनेबल, ठीक है। तो जिसको जो है अधिकतर लोग क्या करते हैं, अनएक्सेप्ट करते हैं, ठीक है, अस्वीकार करते हैं, उसको बोलते हैं बियॉन्ड द पेल। नेक्स्ट है बिड डेफियंस। बिड डेफियंस मतलब होता है टू डेफी, डेफी मतलब होता है निंदा करना, ठीक है। तो बिड डेफियंस मतलब होता है निंदा करना। नेक्स्ट है बिड फेयर। बिड फेयर मतलब होता है to seem likely, to seem likely. Next है बाइड टाइम, मतलब होता है टू वेट पेशेंटली, ठीक है, wait patiently, bide time. Patiently मतलब उत्सुक, मतलब धैर्यपूर्वक, ठीक, धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करना। नेक्स्ट है बिग बक्स। बिग बक्स मतलब लार्ज अमाउंट ऑफ मनी। तो बिग बक्स मतलब होता है लार्ज अमाउंट ऑफ मनी, मतलब इसका कह सकते हो बड़ा व्यक्ति। बिग बक्स मतलब होता है बड़ा व्यक्ति या बहुत ज़्यादा धन होना। नेक्स्ट है बर्ड ब्रांड। बर्ड ब्रांड मतलब होता है ए स्टूपिड पर्सन, यानी एकदम मूर्ख व्यक्ति। बर्ड्स आई व्यू मतलब होता है जनरल व्यू, ठीक है, बर्ड्स आई व्यू मतलब जनरल व्यू होता है। Birds of the same feather, इसका मतलब है person of the same nature, ठीक है, या फिर क्वालिटी। तो मतलब एक ही, एक ही तरीके के व्यक्ति, उसको बोलते हैं birds of the same feather, ठीक है। नेक्स्ट है bite off more than you can chew, मतलब to do more than one's ability, मतलब उतना काम या जिम्मेदारी ले लेना जितना ना हो सके, यानी कि अपनी क्षमता से ज़्यादा कोई काम, कोई जिम्मेदारी ले लेना, उसको बोलते हैं bite off more than one can chew. आगे देखते हैं, 125 हो चुके हैं, तो 126 यहाँ पर Bite the bullet, bite the bullet मतलब होता है to face a difficult situation bravely, ठीक है। तो किसी कठिन परिस्थिति को बहुत ही परिस्थिति से बहुत ही बहादुरी से निपटना, उसको बोलते हैं बाइट द बुलेट। नेक्स्ट है बाइट द डस्ट मतलब टू डाई या टू एंड इन फेलियर, ठीक है। बाइट द डस्ट मतलब मर जाना। Bitter pill to swallow, bitter pill to swallow मतलब an unpleasant fact that must be accepted, ठीक है। बिटर पिल टू स्वेलो मतलब कड़वा, कड़ू, कड़वा दवाई जो है पीना, कड़वी दवाई पीना मतलब कि कोई अनप्लेजेंट थिंग को एक्सेप्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट है ब्लैक एंड ब्लू मतलब full of bruise. Black and blue मतलब होता है बुरी तरीके से मार खाया हुआ। नेक्स्ट है ब्लैक सीप मतलब बैड करेक्टर, कुटिल व्यक्ति, ठीक है, बुरा व्यक्ति, उसको बोलते हैं ब्लैक सीप। नेक्स्ट है ब्लेज अ ट्रेल मतलब टू डू समथिंग डिफरेंट मतलब किसी चीज़, कोई डिफरेंट चीज़ करना या फिर कोई नया कीर्तिमान हासिल करना, उसको बोलते हैं ब्लेज अ ट्रेल। नेक्स्ट है ब्लेजिंग इन डिस्गाइज मतलब होता है something intrinsically good but having a bad appearance, blessing in disguise, ठीक है। तो मतलब समथिंग इंट्रिंसिकली गुड, कोई चीज़ अच्छी होना but having a bad appearance, लेकिन बैड अपीयरेंस होना उसमें। नेक्स्ट है blind leading the blind leading the blind, ठीक है। तो मतलब अंधा अंधे को लीड करेगा, तो इसका मतलब क्या है, someone who does not understand something but tries to explain it to other, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है कि कोई व्यक्ति जो किसी चीज़ को नहीं समझता है लेकिन दूसरों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है, उसको बोलते हैं ब्लाइंड लीडिंग द ब्लाइंड, ठीक है। मतलब खुद को कोई चीज़ आती नहीं है और दूसरों को बता रहा है वहाँ पर, तो उसको बोलते हैं blind leading the blind. Next है ब्लिंक ऑफ एन आई मतलब very quickly in a short time, बहुत ही जल्दी होना, ठीक है। ब्लिंक ऑफ एन आई मतलब पलक झपकते, मतलब कि बहुत जल्दी, ठीक है। <clears throat> ब्लो बाय ब्लो मतलब होता है to describe an event as it incurred in every detail, ठीक है। तो ब्लो बाय ब्लो मतलब होता है पूर्ण विवरण एक एक करके, पूर्ण विवरण, विवरण एक एक करके, ठीक है। नेक्स्ट है ब्लो हॉट एंड कोल्ड मतलब होता है to change your opinion about something often, ठीक है। ब्लो हॉट एंड कोल्ड मतलब to change your opinion about something, तो मतलब किसी चीज़ के बारे में अपना जो है ओपिनियन चेंज करना, उसको बोलते हैं blow hot and cold. Next है ब्लो ऑफ मतलब होता है पास ऑफ, ठीक है। पास ऑफ मतलब चले जाना, ब्लो ऑफ। नेक्स्ट है ब्लो वंस ऑन हॉर्न, ठीक है। ब्लो वंस ऑन हॉर्न मतलब टू प्रेज वन, ठीक है, किसी की प्रशंसा करना, ब्लो वंस ऑन हॉर्न। और नेक्स्ट है ब्लो वंस ऑन ट्रम्प मतलब to praise one's own self, खुद की प्रशंसा करना, ठीक है। तो दोनों को याद रखना, ब्लो वंस ऑन हॉर्न मतलब किसी की प्रशंसा करना और ब्लो वंस ऑन ट्रम्प मतलब अपनी खुद की प्रशंसा करना। आगे चलते हैं।
139 हो चुके हैं और चलते हैं 140 पर। और आप लोग जो है प्लीज़ वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और यहाँ पर आपके लिए जो है english के बहुत सारी क्लासेस दी गई हैं, ठीक है। आप लोग प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको english की काफ़ी सारी क्लासेस आपको मिलेंगी। और अभी जितने भी लेटेस्ट एग्जाम हुए हैं ssc के, सभी के जो है मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व कराए हुए हैं english के, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के उनको ज़रूर देख लीजिए। आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे वो। चलते हैं 140 नंबर पर। Blow someone's mind, blow someone's mind मतलब होता है एक्साइट समवन, ठीक है, एक्साइट समवन मतलब किसी को उत्तेजित करना, उसको बोलते हैं ब्लो समवन्स माइंड। नेक्स्ट है ब्लू ब्लड, तो ब्लू ब्लड शायद मैंने आपको बताया था अभी, ठीक है। Belong to an aristocratic family, ठीक है, तो कुलीन व्यक्ति इसको बोलते हैं। ब्लू ब्लड मतलब कुलीन व्यक्ति, तो किसी अच्छे कुल में, कुल में जन्मा हुआ व्यक्ति उसको बोलते हैं ब्लू ब्लड, ठीक है, कुलीन संभ्रांत कह सकते हो। नेक्स्ट, नेक्स्ट है ब्लू आइड बॉयज़ मतलब फेवरेट, किसी का फेवरेट पर्सन उसको बोलते हैं ब्लू आइड बॉयज़। नेक्स्ट है blue in the face, blue in the face मतलब होता है एक्साउस्टेड, ठीक है, यानी कि थका हुआ एंड स्पीचलेस, ठीक है, थका हुआ, blue in the face. Next है ब्लू स्टॉकिंग, तो ब्लू स्टॉकिंग का मतलब होता है एन एजुकेटेड इंटेलिजेंट इंटेलेक्चुअल लेडी, ठीक है, एक पढ़ी लिखी महिला उसको बोलते हैं ब्लू स्टॉकिंग। नेक्स्ट है बोल्ट फ्रॉम अ ब्लू, मतलब होता है ए सडन शॉकिंग सरप्राइज और टर्न ऑफ इवेंट्स, मतलब <clears throat> bolt from the, from a blue मतलब होता है बहुत ही शॉकिंग होना कोई चीज़, ठीक है, कोई चीज़ बहुत ही शॉकिंग होना उसको बोलते हैं bolt from a blue. Next है बोन ऑफ कंटेंशन, इसका मतलब केस ऑफ क्वेरल, झगड़ा या फिर विवाद का कारण होना। नेक्स्ट है bone to pick, a bone to pick मतलब होता है ग्राउंड्स फॉर ए कंप्लेंट और डिस्प्यूट, ठीक है, तो बोन टू पिक मतलब होता है एक विवाद जिसे निपटाना हो, ठीक है, एक विवाद जिसे निपटाना हो। Born with a silver spoon in the mouth, born with a silver spoon in the mouth, इसका मतलब होता है धनी परिवार में, sorry, born into a rich family, born into a rich family मतलब धनी परिवार में जन्मा हुआ, ठीक है। Born with a silver spoon in the mouth मतलब होता है born into a rich family मतलब धनी परिवार में जन्मा हुआ। बोसम फ्रेंड, ठीक है, तो बोसम फ्रेंड आपको पता ही होगा, जिगरी दोस्त बोलते हैं, इंटीमेट फ्रेंड, ठीक है। नेक्स्ट है बॉटम लाइन, तो बॉटम लाइन मतलब होता है the most important thing that you have to consider और एक्सेप्ट, ठीक है। तो बॉटम लाइन का मतलब होता है शुद्ध मुनाफा या फिर निष्कर्ष बोलते हैं इसको, ठीक है, शुद्ध मुनाफा निष्कर्ष। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंग दैट जो कि यू हैव टू कंसीडर और एक्सेप्ट, जो कि, अ, आप जो है एक्सेप्ट करना चाहते हैं उसको बोलते हैं बॉटम लाइन, ठीक है। नेक्स्ट है bow and scrape, bow and scrape मतलब होता है try too hard to please someone, मतलब किसी को खुश करने की बहुत अधिक कोशिश करना, उसको बोलते हैं bow and scrape, bow and scrape, someone in a position of authority, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलेंगे।
Brass monkey weather, brass monkey weather मतलब होता है एक्सट्रीमली कोल्ड वेदर, ठीक है। ब्रास मंकी वेदर मतलब एक्सट्रीमली कोल्ड वेदर मतलब बहुत ही ठंड होना। नेक्स्ट देखेंगे ब्रेड एंड बटर मतलब मीन्स ऑफ लिवलीहुड मतलब जीवा जीविकोपार्जन, ठीक है, जीविकोपार्जन होना, ठीक है, मतलब जीवित रहने के लिए क्या है, कमाना, उसको बोलते हैं जीविकोपार्जन, ठीक है। But bread and butter. Next चलेंगे आगे, 154 नंबर है bread and butter letter. Bread and butter letter इसका मतलब होता है ए लेटर एक्सप्रेसिंग थैंक्स, ठीक है। तो थैंक यू देने वाला जो लेटर होता है उसको बोलते हैं ब्रेड एंड बटर लेटर। जबकि आगे चलते हैं ब्रेक अ लेग, ठीक है। ब्रेक अ लेग मतलब होता है टू विश गुड लक, ठीक है, to wish good luck. Next है break the back off. Break the back off मतलब होता है reduce the power of something, किसी चीज़ की पावर को कम करना, रिड्यूस करना, उसको बोलते हैं break the back off. Next है break the ice. Break the ice मतलब to break silence by speaking first, ठीक है। तो चुप्पी तोड़ना इसको बोलते हैं। ब्रेक द आइस मतलब क्या होता है, चुप्पी तोड़ना। नेक्स्ट है ब्रीथिंग डाउन वंस नेक मतलब टू वॉच क्लोजली, ठीक है, नज़दीकी से निगाह रखना किसी पर, उसको बोलते हैं ब्रीथ डाउन वंस नेक, किसी पर नज़दीकी से निगाह रखना, क्या बोलते हैं, ब्रीथिंग डाउन वंस नेक, ठीक है। नेक्स्ट है bring down the house. Bring down the house तो इसको बोलते हैं make an audience cheer loudly and excitedly, ठीक है, मतलब कि ऑडियंस को बहुत ज़्यादा उत्तेजित करना, बहुत ही ज़्यादा खुश करना, ठीक है, उसको बोलते हैं bring down the house. Next है ब्रिंग होम। ब्रिंग होम मतलब टू एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करना, ठीक है। नेक्स्ट है bring home to bacon. Bring home the bacon मतलब होता है to earn money to live, ठीक है। तो ब्रिंग होम द बेकन मतलब earn money to live. Next है ब्रिंग टू बुक्स मतलब टू पनिश, पनिश करना किसी को, सजा देना, उसको बोलते हैं ब्रिंग टू बुक्स। नेक्स्ट है ब्रिंग टू लाइट, तो मतलब होता है टू डिस्क्लोज, किसी चीज़ को उजागर करना, उसको बोलते हैं ब्रिंग टू लाइट। नेक्स्ट है ब्रेक डाउन, तो ब्रेक डाउन मतलब होता है वेप्ट बिटरली, ठीक है, तो रोने लगना, फोड़ फोड़ कर रोना, उसको बोलते हैं क्या, ब्रेक डाउन, ठीक है। और ब्रेक डाउन ऑफ मशीनरी भी होता है, ठीक है, किसी मशीन जब कोई काम नहीं करती तो उसको बोलते हैं ब्रेक डाउन, उसको भी बोलते हैं, तो इसको भी ध्यान रखेंगे। दो मीनिंग होता है ब्रेक डाउन मतलब फूट फूट करके रोना या फिर कोई मशीन काम करना बंद कर देना, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रेकअप। ब्रेकअप का मतलब आपको पता है, अच्छे से वो जानते हैं आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट है कैरेट एंड स्टिक मतलब होता है rewards and punishment. Carrot and stick मतलब रिवार्ड्स एंड पनिशमेंट मतलब पनिशमेंट मतलब क्या, कैरेट एंड स्टिक मतलब प्रोत्साहन और दंड, ठीक है, प्रोत्साहन और दंड। नेक्स्ट है अच्छे काम के लिए प्रोत्साहन और बुरे काम के लिए दंड, उसको बोलते हैं कैरेट एंड स्टिक। नेक्स्ट है carried off one's feet. Carried off one's feet का मतलब होता है टू फिल विथ इंथुजियाज्म, ठीक है।
नेक्स्ट देखेंगे ब्रोबीट। ब्रोबीट मतलब होता है टू इंटीमिडेट, मतलब होता है डराना। इंटीमिडेट मतलब डराना, तो ब्रोबीट मतलब होता है इंटीमिडेट यानी कि डराना। और ब्राउन स्टडी मतलब रेवेरी, रेवेरी मतलब क्या होता है दिवा स्वप्न, दिन में सपने देखना, ठीक है। A state of deep thought, ठीक है, बहुत ही विचारमग्न होना, उसको बोलते हैं ब्राउन स्टडी। नेक्स्ट चलते हैं आगे देखेंगे built upon sand. Built upon sand मतलब बेस्ड ऑन इमेचर आइडिया, ठीक है, बेस्ड ऑन इमेचर आइडिया मतलब अव्यवहारिक होना, उसको बोलते हैं बिल्ट अपान सैंड। नेक्स्ट है built castle in the air. Build castle in the air मतलब टू मेक इमेजनरी प्लान, ठीक है, तो हवाई किले बनाना, ठीक है, कोई इमेजिनरी प्लान बनाना। नेक्स्ट है bull in a china shop मतलब हेडलेस डिस्ट्रॉयर, ठीक है, हेडलेस डिस्ट्रॉयर। नेक्स्ट है burn a hole in one's pocket मतलब tempt someone to spend it quickly and extravagantly, ठीक है, tempt someone to spend it quickly and extravagantly, किसी चीज़ को बहुत ही जल्दी या फिर फिजूल खर्च करना, ठीक है, या फिर burn a hole in one's pocket, ठीक है, हाँ ठीक है, इसका मतलब क्या होता है कि बहुत ही क्विकली, बहुत ही तेज़ी से, बहुत ही इधर उधर खर्चा करना। नेक्स्ट देखते हैं burn one's boat. Burn one's boat मतलब नो मीन्स ऑफ रिट्रीट, ठीक है, तो वापस होने का रास्ता बंद कर देना एक तरीके से, ठीक है, जैसे कि किसी नदी को पार करो आप जो है नाव लेकर के और नदी के उस पार जाने पर आप नदी को जला दो ताकि वापस ना पाए, तो उसको बोलते हैं बर्न वंस बोट, ठीक है, तो वापस आने का रास्ता ख़त्म करना। नेक्स्ट है बर्न वंस फिंगर मतलब टू गेट इनटू ट्रबल मतलब दुविधा में हो जाना। नेक्स्ट है बर्निंग क्वेश्चन। तो बर्निंग क्वेश्चन का मतलब होता है वाइडली डिबेटेड इश्यू, ठीक है, वाइडली डिबेटेड डिबेटेड इश्यू, ठीक है। बर्निंग क्वेश्चन मतलब जो बहुत ही डिबेटेड इश्यू होता है, मतलब इश्यू मतलब जो कह सकते हो मुद्दा, ठीक है, मुद्दा जो है बहुत ही डिबेट वाला है, उसको बोलते हैं बर्निंग क्वेश्चन, या फिर कह सकते हो ज्वलंत प्रश्न, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे burn the candle at both ends मतलब टू वेस्ट वंस मनी और एनर्जी रेकलेसली, ठीक है, तो अपने मनी को, अपने एनर्जी को बहुत ही रेकलेसली मतलब लापरवाह तरीके से बर्बाद करना, उसको बोलते हैं burn the candle at both ends, ठीक है। नेक्स्ट है बर्न द मिडनाइट ऑयल मतलब टू स्टडी और वर्क अंटिल लेट एट नाइट, ठीक है, तो देर रात तक जाग करके कड़ी मेहनत करना, उसको बोलते हैं burn the midnight oil. Next है bury the hatchet. Bury the hatchet मतलब होता है टू एंड ओल्ड एनिमी, पुरानी दुश्मनी समाप्त करना, उसको बोलते हैं बरी द हैचेट। नेक्स्ट है बुशमैन्स हॉलीडे। बुशमैन्स हॉलीडे मतलब होता है a holiday where you spend doing same thing as you did at working days, ठीक है, तो बुशमैन्स हॉलीडे का मतलब होता है ऐसा हॉलीडे जिसमें आप वही काम करते हैं जो आप पहले करते थे, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बुशमैन्स हॉलीडे, ठीक है। आगे देखेंगे bite one's lip. Bite one's lip मतलब होता है to prevent yourself from showing your reaction to something by speaking और लाफिंग, ठीक है, तो बाइट वंस लिप। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं यहाँ पर 182 नंबर है और हम लोग पहुँचने वाले हैं, ठीक है, 200 पूरे होने वाले हैं। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करना, और वीडियो नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बाई ए विस्कर। तो बाई ए विस्कर मतलब होता है by a very small amount, ठीक है, बहुत ही छोटे अमाउंट के साथ। नेक्स्ट है by all accounts. By all accounts मतलब होता है from all reports and records, ठीक है, इसका मतलब कह सकते हो जैसा कि कहा या बताया गया है, ठीक है। तो फ्रॉम ऑल रिपोर्ट, सभी रिपोर्ट से या फिर रिकॉर्ड से, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे बाई एंड बाई मतलब आफ्टर ए शॉर्ट पीरियड, ठीक है, शॉर्ट पीरियड के बाद। नेक्स्ट है बाई एंड लार्ज मतलब होता है जनरली या फिर यूजुअली। तो बाई एंड लार्ज मतलब होता है आम रूप से, आम रूप से, ठीक है। नेक्स्ट है बाई डिंट ऑफ समथिंग मतलब एज ए रिजल्ट ऑफ और बिकॉज ऑफ समथिंग, ठीक है। तो किसी चीज़ के कारण कह सकते हो, किसी चीज़ के कारण या किसी चीज़ के परिणाम स्वरूप, ठीक है। तो बाई डिंट ऑफ समथिंग मतलब किसी चीज़ के परिणाम स्वरूप। आगे देखेंगे बाई हुक और बाई क्रुक, ठीक है, तो ये तो काफ़ी फेमस है, बाई हुक और बाई क्रुक मतलब बाई एनी मीन्स, ठीक है, सही या गलत किसी भी तरीके से। नेक्स्ट है बाई फेयर मीन्स और फाउल। बाई फेयर मीन्स और फाउल मतलब by the, by any way right और रॉन्ग। तो बाई फेयर मीन्स और फाउल या फिर बाई हुक और बाई क्रुक दोनों का एक ही मतलब होता है, ठीक है। नेक्स्ट है by fits and starts. By fits and starts मतलब होता है इरेगुलरली, अनियमित, ठीक है। आगे देखेंगे by leaps and bounds. By leaps and bounds मतलब वेरी रैपिडली, बहुत तेज़ी से। नेक्स्ट है by, by the book. By the book का मतलब होता है follow rules and instructions in a very strict way, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि बाय द बुक मतलब रूल्स को बहुत ही स्ट्रिक्ट तरीके से फॉलो करना, ठीक है, रूल्स को या किसी इंस्ट्रक्शन को बहुत ही स्ट्रिक्ट कठोर तरीके से फॉलो करना, ठीक है। नेक्स्ट है by the same token. By the same token मतलब फॉर द सेम रीजन, बिल्कुल उसी तरीके से। बाय द सेम टोकन मतलब होता है उसी तरीके से, ठीक है। By the skin of one's teeth. By the skin of one's teeth मतलब होता है only just manage to do it, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट है आपका call a spade a spade, ठीक है। Call a spade a spade मतलब टू बी फ्रैंक, ठीक है, मतलब स्पष्ट रूप से सच्चाई बता देना। नेक्स्ट है कॉल समथिंग इनटू क्वेश्चन। तो कास्ट doubt on something, ठीक है, किसी चीज़ पर डाउट करना। नेक्स्ट है कॉल नेम्स, तो कॉल नेम्स मतलब टू अब्यूज़, ठीक है, गाली देना, ठीक है, नाम लेकर के बुलाना यानी कि गाली देना। Carry the day, carry the day मतलब टू बी विक्टोरियस और सक्सेसफुल, सफल होना। कैरी द डे का मतलब होता है सफल होना। Call someone bluff, call someone bluff का मतलब होता है to expose a person's deception, challenge someone to carry out a threat, ठीक है। तो टू एक्सपोज ए पर्सन, किसी व्यक्ति को, टू पर्सन डिसेप्शन, ठीक, डिसेप्शन मतलब होता है धोखा, तो किसी के धोखा को एक्सपोज करना उसको बोलते हैं कॉल समवन ब्लफ, ठीक है। आगे देखेंगे cap it all, cap it all का मतलब होता है to finish, cap it all मतलब होता है टू फिनिश। और cards are stacked against, cards are stacked against मतलब होता है लक इज अगेंस्ट यू, ठीक है, लक इज अगेंस्ट यू. तो इस idiom का मतलब होता है कार्ड्स आर स्टैक अगेंस्ट। तो फ्रेंड्स ये थे पूरे 200 idioms, ठीक है, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को थोड़ा बहुत याद भी होंगे, ठीक है। और आप इस वीडियो को 2-3 बार रिवाइज़ करेंगे तो आपको सारे idioms जो है अच्छे से याद हो जाएंगे। I hope ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, ठीक है। और पसंद आया है तो प्लीज़ आप इसको जो है अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। और फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, best of luck.